aadhar card se phonepe account बनाने का तरीका बताऊंगा, बैंक अकाउंट कैसे ऐड किया जाता है। टोटली मैं वीडियोस को कंप्लीट वॉच करोगे और स्टेप बाय स्टेप देखोगे तो aadhar card se phonepe account को बना करके कैसे चला सकते हो, साथ ही में बैंक अकाउंट को कैसे लिंक कर सकते हो। तो 2023 का ये नया तरीका है phonepe account को aadhar card से बनाने का तरीका। इस वीडियोस को कंप्लीट वॉच करोगे और स्टेप बाय स्टेप देखोगे तो टोटली लाइव प्रूफ करके aadhar card se phonepe account को बनाने से लेकर के चलाने तक और बैंक अकाउंट में ऐड करने तक का तरीका बताऊंगा। तो वीडियो को कंप्लीट वॉच करना और स्टेप बाय स्टेप देखना। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करो। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि aadhar card se phonepe account को कैसे चलाया जाता है।
आपको फ़ोन नंबर फिल कर लेना है। लॉगिन करने के लिए फर्स्ट स्टेप में आपको करना क्या है, इंस्टॉल करने के बाद लिंक के थ्रू उसके बाद आपको मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको फिल कर लेना है। और गाइस जैसे ही आप अपना मोबाइल नंबर फिल कर लेते हो, जो मोबाइल नंबर आप यहाँ पे डालोगे वो आपके अपने बैंक अकाउंट में लिंक होना चाहिए। उसके बाद आपके अपने मोबाइल नंबर पे ओटीपी आता है, तो गाइस उस ओटीपी को फिल करना है या ऑटोमेटिक डिटेक्ट होगा। और गाइस यहाँ पे आपका लोडिंग लेगा और आपका phonepe में आपका सक्सेसफुली यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपका लॉगिन हो चुका है। तो गाइज यहाँ पे आपको परमिशन में अलाउ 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 सारे परमिशन को आपको अलाउ कर देना है। उसके बाद यहाँ पे phonepe में लॉगिन हो गया। अब आपको यहाँ पे बैंक अकाउंट को ऐड करना है। उसके लिए यहाँ पे देख सकते हो ऐड बैंक अकाउंट का ऑप्शन आ रहा है, या अदरवाइज आप प्रोफाइल वाले या ऊपर में थ्री डॉट का ऑप्शन होगा या आपका फोटो लोगो होगा, इस पर क्लिक करके देख सकते हो ऑलरेडी एक मेरा बैंक अकाउंट ऐड है। तो गाइज आप अपना एक और बैंक अकाउंट ऐड करना चाहते हो तो ऐड कर सकते हो। अदरवाइज यहाँ पे नीचे में देख सकते हो ऐड बैंक अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हो तो गाइज यहाँ पे अब आपको देखने के लिए मिल जाता है कुछ इस टाइप से। तो गाइज यहाँ पे जो जो आपके अपने बैंक अकाउंट में आप खाता खुलवाए हो यानी कि अकाउंट ओपन किए हो, उस बैंक अकाउंट को या तो नीचे में स्क्रॉल करके सर्च कर लेना है या आपको देखने के लिए मिल जाएगा, एक एक करके देख सकते हो। तो गाइज कुछ मोस्ट पॉपुलर बैंक है। अदरवाइज यहाँ पे सर्च बाय बैंक वाले ऑप्शन पर क्लिक करके जो भी बैंक अकाउंट में आपका अकाउंट ओपन है तो गाइज उस बैंक अकाउंट को आपको सिलेक्ट कर लेना है। और गाइज जैसे ही आप उस बैंक अकाउंट को सर्च कर लेते हो तो गाइज कुछ इस टाइप से देखने के लिए मिल रहा है, इस पर क्लिक करना है। तो गाइज यहाँ पे आपके अपने मोबाइल नंबर से अगर आप जो फोन नंबर को किए होगे तो वो आपके बैंक अकाउंट में लिंक होगा तो वो फाइंडिंग करेगा। और गाइज यहाँ पे देख सकते हो सक्सेसफुली मेरा अकाउंट फाइंड हो गया। यहाँ पे आईएफएससी कोड, बैंक का नाम, उसके बाद ब्रांच नेम और गाइज नाम आ जाएगा, बैंक में जो नाम है आईएफएससी कोड आ जाएगा। तो गाइज अब आपको क्रिएट करना पड़ता है यूपीआई पिन। तो यूपीआई पिन क्रिएट करने के लिए आपके पास डेबिट कार्ड या एटीएम कार्ड होना चाहिए। तो क्रिएट पिन वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। और गाइज जैसे ही आप क्रिएट वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हो उससे पहले आपको यूपीआई क्रिएट करना है। तो यूपीआई क्रिएट करने के लिए गाइज कोई आपको डिफरेंट यूपीआई आपको डालना होता है, या तो आपका खुद का मोबाइल नंबर है उसमें at the rate Y B L लग जाता है, या आप अपना मोबाइल नंबर को चार डिजिट कर सकते हो, सिक्स डिजिट कर सकते हो, फोर डिजिट, यानी कि अवेलेबल होना चाहिए। तो गाइज यहाँ पे देख सकते हो मेरा सक्सेसफुली यूपीआई चीज़ यहाँ पे देख सकते हो बन चुका है। गाइज यहाँ पे आप एडिट करके एडिट भी कर सकते हो। प्रोसीड टू, अब आपको इस पर क्लिक करना है। और गाइज कुछ समय तक वेट करते हो तो गाइज आपका सक्सेसफुली यूपीआई यहाँ पे आपका सेट हो चुका है, बन चुका है।
अब आपको यूपीआई पिन क्रिएट करना पड़ेगा ताकि आप किसी के पास पैसे भेजो, मोबाइल रिचार्ज करो, बैंक बैलेंस चेक करो, तो उसके लिए आपको यूपीआई पिन तो चाहिए। तो उसके लिए आपका जो बैंक अकाउंट सेलेक्ट किया हो उसका एटीएम कार्ड चाहिए या डेबिट कार्ड चाहिए। तो गाइस देख सकते हो मैं अपना एटीएम का डेबिट कार्ड का लास्ट का यहाँ पे देख सकते हो सिक्स डिजिट में फिल कर लिया। उसके बाद एक्सपायरी मंथ और ईयर आपको फिल कर लेना है। और गाइस जैसे ही आप एटीएम कार्ड का नंबर फिल कर लेते हो, एक्सपायरी मंथ और ईयर फिल कर लेते हो, उसके बाद गाइस अब आपको प्रोसीड वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। और गाइस जैसे ही आप प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हो तो गाइस यहाँ पे आपको कुछ समय तक वेट कर लेना है। और गाइस जैसे ही आप कुछ समय तक वेट कर लेते हो तो ड्यू टू सिक्योरिटी रीजन की वजह से आपके स्क्रीन पे डार्क दिखा रहा होगा। तो वीडियो कंप्लीट वॉच करो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करो। और गाइस जैसे ही आप प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेते हो कुछ समय तक आपको वेट कर लेना है। और गाइस जैसे ही आप कुछ समय तक वेट करते हो तो गाइस सक्सेसफुली आपका यूपीआई पिन सेट हो चुका है। अब आपको गाइस डन वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, यूपीआई पिन आपको सेट कर देना है। जो भी आप यूपीआई पिन डाले हो ड्यू टू सिक्योरिटी रीजन की वजह से आपको दिखा नहीं रहा होगा, तो आपको फोर डिजिट का या सिक्स डिजिट का यूपीआई पिन सेट कर सकते हो। तो गाइज आपका आसानी से आप कहीं भी पैसे ट्रांसफर कर सकते हो। और गाइज यहाँ पे देख सकते हो आपका सक्सेसफुली फोन पे अकाउंट क्रिएट हो गया। और गाइज यहाँ पे चेक बैंक बैलेंस पर क्लिक करेंगे तो गाइज यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा आपका बैंक अकाउंट भी सक्सेसफुली यहाँ पे देख सकते हो लिंक हो चुका है।
होप कि आप इस वीडियो को कंप्लीट वॉच किए होंगे और स्टेप बाय स्टेप देखे होंगे तो वीडियो पूरा समझ में आ गया होगा। काफ़ी सारे आपने यूट्यूबर का वीडियोस देखा होगा, लेकिन उन्होंने बताया होगा कि आपको aadhar card से मैं आपको phonepe banaye का तरीका बताऊंगा, लेकिन उनका वीडियोस को कंप्लीट वॉच करते होगे और स्टेप बाय स्टेप देखते होगे तो उनका सारा वीडियोस फेक रहता होगा। तो इसीलिए मैं आपको सतर्क करना चाहता हूं कि ये aadhar card से कभी भी आपका phonepe account नहीं चलेगा भाई। aadhar card से ये पॉसिबल ही नहीं है। कभी पहले लॉन्च किया था, लेकिन यहाँ पे काफ़ी सारे लोगों के साथ प्रॉब्लम हो रहा है। ये कोई भी बैंक बहुत कम ऐसे गिने चुने बैंक रखे हैं जो कि बैंक जो है ये खाली शहरों में चलता है। तो गाइस कोई दिक्कत नहीं है, डरने की आवश्यकता नहीं है और aadhar card से कभी नहीं चलेगा भाई। सबसे पहले एक थोड़ा सा आप क्या करो कि बैंक अकाउंट जा करके ओपन कराओ। और आ-, आजकल क्या है ना कि आपका बैंक अकाउंट ओपन होता है और आपका एटीएम कार्ड भी मिल जाता है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आप पहले आप आसानी से घर बैठे भी अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो उस पर प्रॉपर वीडियोज़ बना करके लिंक दे दिया हूँ डिस्क्रिप्शन में, कैसे घर बैठे बैंक अकाउंट ओपन किया जाता है जीरो बैलेंस पे, और आपको एटीएम कार्ड भी मिलेगा और एटीएम कार्ड के थ्रू phonepe अकाउंट चला सकते हो। aadhar card से टोटली जिनका भी वीडियोस देखते होगे तो उनका फेक वीडियोस रहता है, कोई आपको रियल वीडियोस कोई नहीं आपको बताता है। तो इसीलिए मैं आपको सतर्क करना चाहता हूँ कि ऐसे फर्जी वीडियोस को ना देखें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करो। कोई भी डाउट होगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हो। तो मिलते हैं ऐसे ही नए और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।